जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ें। आप जो भी पाना चाहते हैं, जो पॉजिटिव है आपके लिए, जो सही है आपके लिए, वो सब कुछ ईश्वर आपको ज़रूर दें। लेकिन अगर कुछ नेगेटिव है तो ईश्वर आपको उस नेगेटिविटी से दूर रखें। हम ईश्वर से ऐसी ही प्रार्थना करते हैं। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। आज का टॉपिक है, Apko Kon Pana Chahta h? कौन है जो दिन रात सिर्फ आपके ख्वाब देख रहा है? कौन है जो आपको अपना बनाना चाहता है, आपकी ज़िंदगी में आना चाहता है और आपको पाना चाहता है? कौन है ये? देखते हैं कि कोई अनोन है या फिर जान पहचान पुरानी है। हम्म, चलिए दो मिनट का meditation कर लेते हैं, ठीक है? दो मिनट का meditation करना है। लंबी सी गहरी सांस लीजिए पहले। हमारे साथ गायत्री मंत्र का उच्चारण करिए, ठीक है? ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। हे ईश्वर, मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ। मैं ब्रह्मांड की सभी दिव्य चेतनाओं का हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ। आप सबके आशीर्वाद से मेरे जीवन में सब बहुत अच्छा, बहुत अच्छा हो रहा है। मुझे सफलता प्राप्त हो रही है। हर तरफ से, हर तरफ से मुझे सफलता मिल रही है। मैं बहुत सकारात्मक हो रहा हूँ। आपके आशीर्वाद से मेरा मन बहुत शांत हो रहा है। मेरा आत्मविश्वास बढ़ता जा रहा है। मेरा आत्मविश्वास बढ़ता जा रहा है।
लोग मुझसे प्रभावित होते हैं, लोग मुझसे बहुत प्रभावित होते हैं। मेरी ऊर्जा दिन प्रतिदिन सकारात्मक होती जा रही है। मेरी ऊर्जा दिन प्रतिदिन सकारात्मक होती जा रही है। मेरा ऑरा बहुत स्ट्रांग है। मेरा ऑरा बहुत स्ट्रांग है। Thank you so much universe, thank you, love you so much. जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे होंगे, ढेर सारी सफलता प्राप्त कर रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। डियर, कौन है जो आपको पाना चाहता है, आपको अपना बनाना चाहता है, आपकी ज़िंदगी में आना चाहता है, जो दिन रात सिर्फ आपके ही सपने देख रहा है? कौन है ये? कोई अनोन है या फिर जान पहचान पुरानी है? चलिए इस रीडिंग में हम यही बताने वाले हैं, ठीक है? तो साइन और एलिमेंट्स की बात कर लें। इधर एरीज, लियो, सैजिटेरियस बहुत स्ट्रांग है। मेष, सिंह, धनु राशि, फायर साइन, फायर एलिमेंट। और फिर कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसियस बहुत स्ट्रांग है। कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, हम्म, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी है। वृषभ, कन्या, मकर राशि। जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस थोड़ा सा कम है। इनकी डेट ऑफ बर्थ किसी महीने की तीन तारीख, दस तारीख, इक्कीस तारीख, इकतीस तारीख, आठ तारीख, पच्चीस तारीख, दो तारीख, सत्रह तारीख, बारह तारीख, इक्कीस तारीख, अठारह तारीख, तेरह तारीख, नौ तारीख, छः तारीख, चार तारीख हो सकती है। इनका बर्थ मंथ अक्टूबर, अगस्त, अगस्त बहुत स्ट्रांग है, और फरवरी, जनवरी, मार्च, जुलाई, दिसंबर, ठीक है। चलिए इनके नेम का इनिशियल बताते हैं। ए, R S O N F Y U G K J T P B V C D. ठीक है, ये है इनके नेम का इनिशियल। सबसे पहले तो डिस्टेंस रिलेशनशिप है ये। ये जो व्यक्ति आपको पाना चाहता है, जो दिन रात सिर्फ और सिर्फ आपके बारे में सोचता है, ये आपके आसपास नहीं रहता है। डिस्टेंस रिलेशनशिप है। और हम बताएँ कि ये कनेक्शन एक ऐसा है जो किसी रीति रिवाज से, किसी रीति रिवाज से, किसी रिश्तेदारी की वजह से नहीं जुड़ा है। ये बस ऐसा है जैसा कि कई जन्मों का रिश्ता है ये। ये व्यक्ति आपको अपना सोलमेट मानता है। ये व्यक्ति आपको अपना सोलमेट मानता है, समझ रहे हैं, जो आपको पाना चाहता है। इंटरकास्ट इशू है, इंटरकास्ट इशू है, रिलीजन इशू भी हो सकता है। लॉन्ग डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है। जैसे कि ये आपका कोई रिश्तेदार नहीं है, बहुत सारे लोग सोशल मीडिया के थ्रू मिले हैं। अब आप सोचिए, हम कुछ चीज़ें इनके बारे में बता रहे हैं, आपका ध्यान जहाँ पर भी जा रहा है, दिमाग के घोड़े दौड़ाइए, ठीक है। तो आप इनके सपनों में इस कदर आते हैं, इस कदर आते हैं कि इंसान परेशान हो गया है। ये नहीं चाहता आपके बारे में सोचना, नहीं चाहता, लेकिन कोई है जो बार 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 आपके ख्वाब दिखा रहा है इन्हें। ये बहुत ही मिस्टीरियस टाइप के पर्सन हैं, बहुत ही ज़्यादा मिस्टीरियस हैं, बहुत नॉलेजेबल हैं, बहुत प्रैक्टिकल हैं, लेकिन इतनी नॉलेज, इतना टैलेंट, इतना प्रैक्टिकल होने के बाद भी इनके अंदर दिल है, थोड़ा सा सौम्यता भी है इनके अंदर, क्योंकि इधर कैंसर स्कॉर्पियो पाइसियस है, जल तत्व, इनकी एनर्जी स्टेबल नहीं है बस। इनका जो मन है वो स्टेबल नहीं है। इनके पास बहुत कुछ तो है लेकिन इनका मन स्थिर नहीं है, और जब मन स्थिर नहीं होता तो इंसान के पास जो होता भी है ना वो भी छिन जाता है। आप में से एट्टी परसेंट लोगों के ये एक्स पार्टनर हैं, आपके सोलमेट, आपके ट्विन फ्लेम।
सोलमेट और ट्विन फ्लेम दोनों की ही इधर एनर्जी है, समझ रहे हैं? आप उनके साथ ट्विन सोल कनेक्शन फील करते हैं, आप उनके साथ ट्विन सोल कनेक्शन फील करते हैं और उन्हें सोलमेट जैसी वाइब आती है। जो ट्विन सोल कनेक्शन फील करता है वो स्पिरिचुअल कनेक्शन फील करता है, ठीक है। और जो सोलमेट कनेक्शन फील करता है वो अंतरात्मा की गहराइयों से प्यार तो करता है, लेकिन उसे समझ में नहीं आता है ट्विन सोल विन सोल क्या होता है, वो नहीं जानता, ठीक है। तो ये आपके एक्स पार्टनर हैं जो किसी कारण से कभी आपको छोड़कर गए थे। एक्चुअली ये एक ऐसे व्यक्ति हैं जो पास्ट से जल्दी निकलते ही नहीं। अगर पास्ट में कोई बात हो गई है, कोई घटना घट गई है या फिर किसी ने कुछ बोल दिया है, तो इनका प्रेजेंट कितना भी अच्छा हो, ये पास्ट में ही जीते हैं। ये पास्ट में ही जीते हैं कि बताओ उसने मुझे ये कहा, बताओ उसने ये किया, और पता नहीं वो मुझे मिलेगी कि नहीं मिलेगा, पता नहीं अब क्या होगा, वो ऐसा सोचते हैं। मतलब इन्हें बहुत ज़्यादा दूसरों की परवाह रहती है, दूसरों का ख्याल रहता है कि वो क्या सोचेंगे, वो क्या कहेंगे, ऐसा वैसा। पास्ट में एक बात ये भी है कि ये अपनी फीलिंग्स भी उस लेवल पर आपसे ज़ाहिर नहीं करते थे, क्योंकि मिस्टीरियस है ना, जानना पसंद करते हैं पर अपनी जनाना पसंद नहीं करते कि मेरे बारे में कुछ पता चले। ये सोचेंगे कि आपकी रूह से भी वाकिफ़ हो जाएं, आपके मन में कोई बात ना रहे, हाँ हाँ बताओ बताओ ऐसे करके सब पूछ लेंगे, लेकिन अपनी कुछ नहीं बताएंगे। अगर इनकी लाइफ में कोई मसला चल रहा है तो ये उसका सिर्फ ट्वेंटी परसेंट ही आपसे शेयर करते थे पास्ट में। तो आपको कभी-कभी ये व्यक्ति समझ ही नहीं आता था। अच्छा देखो, दिल तोड़ा है ना इन्होंने, हो सकता है कि दो तीन साल हो गए हों बहुत सारे लोगों को अलग हुए, दो तीन साल भी हो गए हैं। तो इधर रीज़न दो हैं, इधर रीज़न दो कैसे हैं, जैसे कि एक तो करियर की वजह से, फैमिली की वजह से, दूसरा शादी कर ली इन्होंने किसी और के साथ, या फिर यूँ कहो कि कोई और इनकी लाइफ में आ गया। पहले बहुत सारे लोग साथ रहते थे, शायद आसपास कहीं रहते थे, जैसे कि आ, कभी कहीं मिले हों कॉलेज में, ऑफिस में, फिर अचानक से दूरियां बढ़ गई, दूर जाना पड़ा, कुछ ऐसे अलग हो गए आप लोग। फिर धीरे-धीरे वो बातें ख़त्म हो गई, जो अट्रैक्शन था, जो अटैचमेंट थी, वो धीरे-धीरे चीज़ें ख़त्म हो गई। जैसे कि प्यार मुकम्मल नहीं हो पाया था उस लेवल पर, पर आप लोग अलग हो गए। फिर अचानक ही सोशल मीडिया पर कुछ लोग मिले, या फिर यूँ कहो कि वो प्यार आपके अंदर भी कहीं ना कहीं था, इनके अंदर भी था, तो फिर बहुत समय बाद एक दूसरे से किस्मत ने फिर से मिलाया आप लोगों को, ठीक है।
अच्छा, इन्होंने कुछ गलतियां तो की थी पास्ट में। अब कुछ लोगों का कनेक्शन ऐसे टूटा कि इन्होंने आपके लिए एक्शन नहीं लिया। जब तक आपके साथ रिश्ते चले इन्होंने चलाए, उसके बाद शादी इन्होंने अपनी फैमिली की मर्जी से की। देखो, इश्यूज़ तो पहले से थे, इंटरकास्ट इशू था, रिलीजन इशू था। पता है शुरू शुरू में क्या होता है, बहुत सारे लोग जब उन्हें अच्छे से पता होता है कि भाई फैमिली में नहीं मानेगी, हमारी फैमिली इस टाइप की है, तो जब उन्हें शुरू शुरू में टाइम पास करना होता है या फिर उस टाइम पर उनके पास कोई ऑप्शन नहीं होता है, कुछ भी मान लो, तो वो कहेंगे कि अरे तब की तब देखी जाएगी, फ़िलहाल प्रेजेंट में जीते हैं, फ़िलहाल प्रेजेंट में जीते हैं। तब बात इतनी लंबी चौड़ी नहीं बढ़ी होती कि इंसान बहुत सीरियस हो जाए। तब वो कोई भी सामने वाला इंसान कहेगा कि कोई बात नहीं, फ़िलहाल अभी की देखते हैं और इन फ्यूचर हम देखेंगे, सब कुछ अच्छा करेंगे। शुरू में ही बात हो जाती है कि भाई मेरी फैमिली नहीं मानेगी, तुम्हारी फैमिली नहीं मानेगी, ऐसी ऐसी चीज़ें शुरू में क्लियर होती हैं। लेकिन कोई एक होता है जो ये कहता है कि फ़िलहाल अभी जीते हैं, अभी की ज़िंदगी जियो, फ्यूचर में जो होगा वो देखा जाएगा। ऐसा होता है कि लोग बहुत दूर तक चलने के बाद, बहुत दूर तक चलने के बाद फिर एक टाइम आता जब ये कह देते हैं कि मेरी फैमिली नहीं मान रही है और ऐसा ऐसा हो गया, ये ये हो गया। ये बातें हम यहाँ पर क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये चीज़ें यहाँ पर हुई हैं। ये चीज़ें यहाँ पर 50% लोगों के पार्टनर हैं जो बहुत दूर चलने के बाद ये बोलकर चले गए कि मेरी फैमिली मेरी शादी कहीं और करवा रही है और मैं कुछ नहीं कर सकती, मैं कुछ नहीं कर सकता। हाँ, ये ऊब उस कनेक्शन में नहीं होती जिसे ट्विन सोल कनेक्शन बोलते हैं। इसमें एक तो दिन रात बातें ही नहीं होती हैं, क्योंकि एक हिंदुस्तान तो एक पाकिस्तान, ठीक है, एक आकाश की बातें करेगा तो एक पाताल की बातें करेगा, कहीं ना कहीं विचार मैच नहीं करते और जो आत्मा का अट्रैक्शन होता है वो कभी ख़त्म नहीं होता। तो ये एक ऐसा कनेक्शन है जैसे पानी और मछली का, जिसमें कभी ऊब नहीं हो सकती, क्योंकि जल ही उसका जीवन है। सिर्फ यही एक कनेक्शन है जिसमें आप दिन रात दिन रात अगर बात भी करो तो भी ऊब नहीं होगी, तो भी ये नहीं लगेगा हटाओ छोड़ो यार। बस यही एक ऐसा रिश्ता है, क्योंकि ये भी तो सेल्फ लव ही है। जब आप सेल्फ लव करते हैं ना, तो आप अपनी एनर्जीज़ को बैलेंस करते हैं, अपना मस्कुलाइन साइड अपना फेमिनाइन साइड बैलेंस करते हैं, और तभी ये वो कनेक्शन होता है जिसमें दिन रात प्यार बढ़ता है, घटता नहीं। किसी भी रीजन से इस रिश्ते में प्यार नहीं घटता। सोलमेट में घट सकता है, कार्मिक में घट सकता है, पर ट्विन सोल जर्नी में कभी प्यार घटता नहीं है, क्योंकि आप अपने आप से ही प्यार करते हैं। आप कभी शीशा देखकर उबते हैं क्या यार अब मुझे अब मेरा मुंह नहीं देखना, मैं बहुत ऊब गया हूँ अपना मुंह देख देख के? कुछ बिरले ही होंगे जो ऐसी बात सोचेंगे, ऐसी बात करेंगे, वरना खुद को प्यार करना, खुद को देखना बार बार, खुद को सजाना संवारने से कोई कभी ऊबता नहीं है। घंटों निकल जाए, टाइम का पता ही नहीं चलता, ठीक है। तो ऐसा ही जैसे कि खुद से प्रेम करना, ट्विन से प्रेम करना मतलब खुद से प्रेम करने जैसा होता है। और खुद से कभी किसी को ऊब नहीं होती है, खुद की ज़िंदगी से कभी किसी को ऊब नहीं होती। ऊबते वो हैं जो ज़िंदगी अपने शर्तों के हिसाब से जीना चाहते हैं, मरते वो हैं जो ज़िंदगी अपने शर्तों के मन मुताबिक जीना चाहते हैं कि सब मेरे हिसाब से होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग ट्विन सोल जर्नी वाले हैं, बहुत सारे लोग सोलमेट जर्नी वाले हैं, लेकिन डियर ये आपके ट्विन भी हैं, आपके सोलमेट भी हैं, जो दिन रात अब आपको पाने का ख्वाब देख रहे हैं, जो बहुत शर्मिंदा हैं अपनी गलतियों के लिए, जो इस रिश्ते में एक चांस चाहते हैं, जो दिन रात आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, प्रेयर्स कर रहे हैं, विजुअलाइजेशन कर रहे हैं, एफर्मेशंस दे रहे हैं कि मेरा प्यार मेरे पास आ रहा है, अपनी फीलिंग्स बताना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी का दर्द आपको सुनाना चाहते हैं, क्योंकि जो ज़िंदगी में लोग हैं तो सही, लोग तो बहुत हैं, पर समझने वाले लोग नहीं हैं। अब वो दर्द, अब वो पीड़ा आपको सुनाना चाहते हैं कि अब इनकी ज़िंदगी किस दौर से गुजर रही है। एक समय पर इन्होंने आपके दिल की परवाह नहीं की थी, इतनी परवाह नहीं की थी, पर पता नहीं क्यों ईश्वर इन्हें सोने नहीं दे रहे हैं। ईश्वर आप दोनों को फिर से मिलाना चाहते हैं, किस्मत आप दोनों को फिर से मिलाना चाहती है, किस्मत आप दोनों को एक दूसरे के करीब लाना चाहती है। तो ये आपके पास्ट के साथी हैं, आपके सोलमेट हैं, जो आपकी ज़िंदगी में वापसी करना चाहते हैं, जो आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, जो सब कुछ भूलकर ज़िंदगी की एक नई शुरुआत करना चाहते हैं। अच्छा, इन्हें पता है कि अब आपको मनाना बहुत मुश्किल होगा, आसान नहीं है, पर ये बहुत एफर्ट्स लगाना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा। ये दूर रहते हैं आपसे, आस आस-पास नहीं रहते हैं, जल्द ही ये मिलना चाहते हैं आपसे। देखो, पास्ट में इन्होंने क्या क्या किया है, कैसे कैसे किया है, ये आपसे बेहतर कोई नहीं जानता, लेकिन पास्ट में इन्होंने आपको इग्नोर बहुत किया है, इग्नोर बहुत किया है, दिल बहुत दुखाया है, अपने लहजे से बहुत दिल दुखाया है, लेकिन आज ये उम्मीद करते हैं कि आप इन्हें माफ़ करके इनके साथ ज़िंदगी की शुरुआत कर लें। एक बात और, अगर कोई किसी प्योर सोल को, एक मासूम व्यक्ति को अगर कोई तोड़ता है ना, तो उसे ब्रह्मांड की जो दिव्य चेतनाएं हैं उसे पूरा universe भी माफ़ नहीं कर सकता। समझ रहे हैं? अगर कोई मासूम इंसान जो आपके सामने बिल्कुल समर्पित है और अगर आप उसके साथ होशियारी, चालाकी या फिर राजनीति करते हैं ना, तो आपको नर्क में भी जगह नहीं मिलती है। हाँ, आपको नर्क में भी जगह नहीं मिलती अगर ऐसे इंसान को कोई तोड़ता है अपनी राजनीति से कि भाई अभी मेरे पास ऑप्शन नहीं है, अभी मेरे पास कोई टाइम पास नहीं, तो थोड़ा इससे कर लेते हैं, बाद में जब मन होगा तो हटा देंगे अपनी ज़िंदगी से, ठीक है। तो ऐसे लोगों को बार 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 उनकी आत्मा धिक्कारती है, थूकती है उनकी आत्मा उनके ऊपर कि तुमने एक ऐसे इंसान का दिल तोड़ा जो सिर्फ तुम्हारा था, जो सिर्फ दिन रात तुम तुम्हें पाने के ख्वाब देखता था, जो तुम्हारे लिए ज़िंदगी जीता था, तुम्हारे लिए हंसता था, तुम्हारे लिए रोता था, तुम उसकी कद्र नहीं कर पाए। हम्म? तो देखो ये आपके सोलमेट है, फिफ्टी परसेंट लोगों के लिए सोलमेट है, फिफ्टी परसेंट लोगों के लिए आपके ट्विन फ्लेम है ये, ठीक है। तो अभी ये दिन रात दिन रात आपके बारे में सोच रहे हैं। अच्छा एक बात और, बहुत सारी चीज़ें ना आप दोनों की ज़िंदगी में एक जैसी घटित हो रही हैं, बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि प्रोजेक्शन चल रहा है आप लोगों का, जैसे कि आपकी एनर्जी मिरर कर रही है इनके साथ, बहुत सारी चीज़ें जैसे कि सेम सपने आ रहे हैं आप दोनों को, सेम सेम चीज़ें आप दोनों को दिखाई पड़ रही हैं, जैसे कि आपको उनका नाम, आपका उनको आपका नाम, इस तरह कहीं ना कहीं सजेस्ट हो रहा है, कहीं ना कहीं दिख रहा है। तो जैसे बार बार आपको इस तरह की चीज़ें दिखाई जा रही हैं, साइन मिल रहे हैं आपको, किसी न किसी आ, कार का नंबर उनके डेट ऑफ बर्थ से मिलता हुआ, किसी न किसी का वो इनिशियल, किसी न किसी का वो नाम, किसी न किसी की शक्ल, किसी न किसी के द्वारा उनकी बात, जैसे कि बार बार universe आपको उनकी याद दिलाना चाहता है और सेम चीज़ें उनके साथ भी हो रही हैं, ठीक है। तो डियर ये वापसी करना चाहते हैं और हाँ, बहुत सारे लोगों के पार्टनर एक स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट देना चाहते हैं और इंगेजमेंट करना चाहते हैं। अब वो यही कहेंगे कि आपको मनाने के लिए इनका सबसे पहला हथियार यही होगा कि चलो इंगेजमेंट कर लो, कमिटमेंट भी छोड़ो, इंगेजमेंट कर लो सीधे, तब तो तुम श्योर हो जाओगे ना कि मैं तुम्हें छोड़ के नहीं जाऊंगी, नहीं जाऊंगा। हम्म तो ये होगा। तो पास्ट में देखो जिस वजह से भी ब्रेकअप हुआ था, जिस वजह से भी आप दोनों दूर गए थे, लेकिन अब किस्मत आप लोगों को मिलाना चाह रही है। और हमने बताया ना कि ऊबियत कभी नहीं होगी अगर ये ट्विन सोल कनेक्शन है। हमने बताया ना कि आपकी तरफ से बहुत सारे लोग ट्विन सोल कनेक्शन ही फील करते हैं, चाहे कितना पुराना कनेक्शन हो, नया कनेक्शन हो, लेकिन इस रिश्ते में बोरियत और उबियत कभी नहीं होगी। हम्म चलिए इनकी जो फीलिंग्स हैं सॉन्ग सुना देते हैं। पास आइए कि हम नहीं आएंगे बार बार, पास आइए कि हम नहीं आएँगे बार बार। बाहें गले में डाल के हम रोले जार जार। फिर आपके नसीब में ये बात हो न हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो। लग जा गले के फिर ये हँसी रात हो न हो, शायद फिर इस जन्म में मुलाकात हो न हो। तो ये है इनके एनर्जी। तो हम आशा करते कि आप समझ गए होंगे कि कौन है जो आपको पाने के लिए तड़प रहा है, कौन है ये, ठीक है। समझ गए तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, ठीक है। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि लोगों का काम सिर्फ और सिर्फ कहना ही होता है और वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपनी खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? हम आशा करते हैं कि आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, चलिए अब आपकी बारी है, लिखिए कि हाँ मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत स्वस्थ हूँ, मैं बहुत मस्त हूँ और ईश्वर के आशीर्वाद से मैं अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहा हूँ। क्योंकि हम जैसा लिखते हैं, जैसा बोलते हैं, जैसा सोचते हैं, हम वैसा ही मैनिफेस्ट करते हैं। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। हम्म? देखिए, ये कौन है जो आपसे इतनी मोहब्बत करते हैं, जो आपको पाने का ख्वाब देखते हैं, जो आपकी ज़िंदगी में आना चाहते हैं, आपको अपनी ज़िंदगी बनाना चाहते हैं। चलिए सबसे पहले साइन और एलिमेंट्स की बात कर लेते हैं। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि।
मिथुन, तुला, कुंभ राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस भी है, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, लेकिन एरीस, लियो, सैजिटेरियस की एनर्जी थोड़ी सी कम है। इनकी डेट ऑफ बर्थ की बात करते हैं। इनकी डेट ऑफ बर्थ किसी भी महीने की 10 तारीख, 2 तारीख, 4 तारीख, 5 तारीख, 21 तारीख, 6 तारीख, 29 तारीख, 22 तारीख, 11 तारीख, 20 तारीख और 14 तारीख, हम्म, 13 तारीख, 23 तारीख, 27 तारीख, ठीक है। इनका बर्थ मंथ, इनका बर्थ मंथ जून, अक्टूबर, फरवरी, अप्रैल, अगस्त, जुलाई, ठीक है। इनके नेम का initial K N I O D S R V J M B V C Z P L Y D, ठीक है। ये है इनके नेम का इनिशियल। देखिए डियर, कोई किसी पे यूँ ही नहीं मरता, कोई किसी पे यूँ ही तो नहीं मरता, कुछ ना कुछ खास वजह होती है किसी पर मरने की। इधर ना बहुत सारे लोग ऐसे हैं जैसे कि शायद ये बहुत सारे लोगों के कोई बहुत क्लोज फ्रेंड हैं, बहुत करीब हैं ये आपके, बहुत करीब हैं। कुछ लोग तो सोशल मीडिया के थ्रू मिले हैं, ये आपसे सोशल मीडिया पर चैट करते हैं, बातचीत करते हैं, अभी आपका मिलना नहीं हुआ है कभी इनसे। ये आ, मतलब कि आ, आपके सीक्रेट एडमायरर हैं एक तरीके से, आपको बहुत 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 पसंद करते हैं, लेकिन आ, बताते हैं कि क्यों नहीं कहते हैं ये, क्यों नहीं कहते हैं ये, ठीक है। और कुछ लोग ऐसे हैं जिनका डिस्टेंस रिलेशनशिप है, हाँ, लेकिन आ, आप लोग हो सकता है कि किसी ट्रैवल के दौरान, किसी जर्नी के दौरान मिले हैं इनसे, ठीक है। और कुछ लोग ऐसे हैं जो शायद ऑफिस फ्रेंड हैं और कुछ लोग कॉलेज फ्रेंड हैं, ठीक है। तो ऐसा कनेक्शन है, लेकिन डिस्टेंस रिलेशनशिप है। ये जो हैं ये किस तरह के इंसान हैं, आप पहले इस बात को समझें।
एक होता है ना कि मस्त मौला, ये बहुत ज़्यादा फ्यूचर की टेंशन वेंशन नहीं लेते। ये मतलब एक संतुष्ट आत्मा है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको जितना मिल जाता है वो उतना ही अपने आप को दीनहीन महसूस करते हैं, अरे मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास ये नहीं है। लेकिन ये जो हैं ये कभी भी दीनहीन महसूस नहीं करते। इनको लगता है जो मुझे प्राप्त है वही पर्याप्त है और जितना है उसी में बहुत खुश रहते हैं। इनके अकॉर्डिंग और भी बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं कि क्या बात है, तुम बहुत खुश रहते हो, बहुत चहकते हो, बहुत महकते हो। तो ये कहते हैं बस संतुष्टि है, सुकून है। इनके लिए पैसों से ज़्यादा सुकून मायने रखता है। ये जो आपसे बहुत प्यार करते हैं। और एक बात सुनिए, ये ना ईश्वर के प्रति बहुत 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 ज़्यादा समर्पित व्यक्ति हैं। ईश्वर से बहुत बहुत प्रेम करते हैं ये। आ, मतलब इनकी लाइफ का एक रूल है कि प्यार, परिवार, करियर ये तो ज़रूरी है, पर इससे भी ज़्यादा इनके लिए ईश्वर ज़रूरी हैं। हाँ, ये अपने नियम, कायदे, कानून कभी नहीं भूलते हैं और ईश्वर के प्रति एक इनका अलग ही अलग ही लगाव है, एक अलग ही समर्पण है। इनकी लाइफ में कैसी भी सिचुएशन हो, कुछ भी हो, इन्हें बहुत यकीन रहता है कि कुछ नहीं, सब ठीक हो जाएगा, ईश्वर है ना साथ में, ईश्वर है ना। मतलब कि अपनी लाइफ की आप समझ लो 80% Problems ईश्वर पे छोड़ देते हैं कि वो जो भी करेंगे वो बेहतर ही होगा, भले ही वो इनको उस टाइम पर अच्छा ना लगे, भले ही वो बात इन्हें उस टाइम पर अच्छी ना लगे कि लाइक मेरी ज़िंदगी में ये हो रहा है, वो हो रहा है, लेकिन पता नहीं क्यों ये ईश्वर पर इतना ट्रस्ट करते हैं कि इनको लगता है कि शायद इसमें मेरी कोई भलाई छुपी हो, ये जो भी हो रहा है शायद मेरे अच्छे के लिए हो। कुछ इस तरह की बातें करते हैं। बहुत बहुत ज़्यादा मोटिवेशन देने वाले इंसान हैं। अगर आपके दोस्त हैं ये, आप फील कर रहे होंगे हम जो बता रहे हैं, आपका ध्यान जा रहा होगा उनकी तरफ, तो ये बहुत मोटिवेशन देते हैं, बहुत समझाते हैं। जैसे कि आप किसी चीज़ को लेकर परेशान हैं, कोई किसी और चीज़ को लेकर कोई और परेशान है, तो उसे भी बहुत समझाते हैं ये कि टेंशन क्यों ले रहे हो, वो है ना जिसने आपको भेजा है, उसने सारी व्यवस्थाएं भी कर रखी हैं, आप इतनी टेंशन मत लो। ये लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं लेते हैं कि जीना छोड़ दें, पैसे कमाने की होड़ में जीना छोड़ दें, नहीं, इनके लिए ज़िंदगी ढोने के लिए नहीं है, ज़िंदगी जीने के लिए है। और ये ज़िंदगी को खुल कर जीते हैं।
बहुत अच्छे सिंगर हो सकते हैं, समझ रहे हैं। इन्हें घूमना फिरना बहुत पसंद है, ट्रैवल करना बहुत पसंद है, काफ़ी meditation वगैरह भी करते हैं। बस थोड़ा सा ना ज़िद्दी टाइप के हैं, जैसे कि अगर इनको कहीं जाना है, इनका मन है, इन्होंने मन बना लिया कि मुझे वहाँ जाना है, तो फिर इन्हें कोई रोक नहीं सकता, ये समझ लो। कभी-कभी अपनी ज़िद में ये अपना बुरा भी कर बैठते हैं, मतलब इनकी ज़िद इन्हें ले डूबती है, लेकिन थोड़े से मिस्टीरियस टाइप के हैं। मतलब कि एक होता है ना कि इंसान मुंहफट होता है, जो जो आया बोल दिया बोल दिया बोल दिया, लेकिन नहीं, ये तोल मोल कर शब्द बोलते हैं, मतलब कि जितनी ज़रूरत हो उतने शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। ऐसा नहीं कि बहुत चुप चुप से रहने वाले नहीं, मस्त रहने वाले हैं, मस्त। लेकिन इनको पता है कि कहाँ पर कौन सा शब्द यूज़ करना है, कहाँ पर क्या बोलना है। थोड़ा सा मिस्ट्री क्रिएट करते हैं चीज़ों में। इनको सस्पेंस रखना, सस्पेंस बनाना, सरप्राइजेस देना, सरप्राइजेस, इस तरह की चीज़ें इन्हें बहुत बहुत पसंद हैं। अच्छा, काफ़ी नॉलेजेबल पर्सन है, काफ़ी नॉलेजेबल पर्सन है ये। थोड़ा सा अब ये आपसे प्यार करते हैं, लेकिन ये आपके प्रति फीलिंग्स को छुपाते हैं। एक चीज़ हम आपको बताएँ, आपके साथ इनका इंटरकास्ट इशू भी है बहुत लोगों का, रिलीजन इशू भी है, और कुछ लोगों का एज डिफरेंस भी है, लॉन्ग डिस्टेंस तो है ही। तो इनको ऐसा लगता है कि कहाँ वो, कहाँ मैं, कहाँ ज़मीन, कहाँ आसमान। इनको इस रिश्ते का कोई फ्यूचर नज़र नहीं आता, लेकिन इनको लगता है कि कल किसने देखा है, आज प्यार कर लो, आज जी लो। तो कभी-कभी ये सोचते हैं कि ये अपने दिल की बात आपसे कहें, कभी-कभी इनका मन होता है कि कह दें, ये कह दें आपसे कि आपको बहुत चाहते हैं, लेकिन नहीं, फिर अपनी फीलिंग्स को मन ही मन में रखते हैं कि नहीं यार, शायद बता देने से रिश्ते ख़राब हो जाएंगे। अभी ये चुपचाप आपको देखते रहते हैं, आपसे बात करने के बहाने ढूंढते हैं, किसी न किसी काम से फ़ोन करेंगे, किसी न किसी काम से आपको मैसेज करेंगे, आपको बताएंगे कि ये काम है, ये काम है, ये काम है, लेकिन एक्चुअल में तो ये सिर्फ आपकी वॉइस सुनना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं। ये पता है बहुत स्पिरिचुअल पर्सन है, बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअल पर्सन है, लेकिन अगर ये स्पिरिचुअल है तो इसका मतलब ये नहीं कि ये आपको स्पिरिचुअल नहीं समझते, ये आपको भी बहुत बहुत स्पिरिचुअल समझते हैं, ये आपको भी एक हीलर समझते हैं, समझ रहे हैं? इनके अंदर क्रिएटिविटी बहुत है, क्रिएशन बहुत है इनके अंदर, समझ रहे हैं? हो सकता है कि कोई आर्टिस्ट हो, कोई पोएट हो, और एक्टर हो, डांसर हो, सिंगर हो, पेंटर हो, लाइक चीज़ों को बड़ी खूबसूरती से प्रस्तुत करना इन्हें अच्छा लगता है।
एक होता है ना नॉर्मल इंसान, उसके अंदर कोई क्रिएटिविटी ही नहीं होती, वो तो बस ऐसा लगता है कि एज अ फॉर्मेलिटी कर रहा है, किसी भी रिश्ते में कुछ दे रहा है, कुछ कर रहा है। तो जैसे कि लोग रिश्तों को फॉर्मेलिटी की तरह, एक बोझ की तरह, एक काम की तरह निभाते हैं कि भाई मेरी ज़िम्मेदारी है तो मुझे निभाना है। पर नहीं, ये ये रिश्तों को, चीज़ों को काम की तरह नहीं लेते हैं, ये उसे इंजॉय करते हैं, ये उसको जीते हैं, ऐसे व्यक्ति हैं ये। लेकिन इनकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, इनकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। अच्छा, ये आपको मैनिफेस्ट करते हैं, ये आपको मैनिफेस्ट करते हैं, बहुत मैनिफेस्ट करते हैं, लेकिन आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी नहीं है, इस वजह से ये अपने दिल की बात नहीं कहते हैं। इनको लगता है कि आपकी आर्थिक स्थिति काफ़ी बेहतर है, इनकी कमज़ोर है, तो ये सोचते हैं कि कहीं मेरे इस अनकंडीशनल लव को कहीं कोई इस चीज़ का नाम ना दे दे कि हाय पैसों की वजह से इसने, होता है ना, लोग कहते हैं कि पैसों की वजह से रिश्ते बनाए, पैसों की वजह से किया। चाहे आप कितना भी प्यार करते हो उस इंसान को, अगर सामने वाला इंसान आपसे ज़्यादा पावर पोजीशन में है तो लोग उस प्यार को एक ही नाम देते हैं कि मतलब की वजह से, स्वार्थ की वजह से, पैसे देखकर प्यार किया, पैसे देखकर शादी की। तो फिर इनको लगता है कि इनके प्यार का नाम ख़राब हो, इनके प्यार पे कलंक लगे कि पैसों की वजह से, इस वजह से मुझे बताना ही नहीं है, मुझे कहना ही नहीं है। अच्छा, इनके जो फ़र्ज़ हैं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ये बहुत बखूबी निभाने वाले इंसान हैं, लेकिन बहुत चिल रहते हैं, बहुत टेंशन वेंशन नहीं लेते ये, ये समझ लीजिए। क्योंकि हमने आपको बताया कि इन्हें ईश्वर पे बहुत बहुत ज़्यादा यकीन है, बहुत ज़्यादा यकीन है, बहुत ज़्यादा ट्रस्ट है। और आप इनकी ज़िंदगी में आए ये ऐसा ही मानते हैं कि ईश्वर ही आपको इनकी ज़िंदगी में लेकर आए हैं। आप इन्हें मिलो या ना मिलो, लेकिन आपके खुशहाल जीवन की हमेशा प्रार्थना करते हैं, हमेशा कामना करते हैं। इनकी ज़्यादा एज नहीं है, लेकिन अंडरस्टैंडिंग बहुत है इनके अंदर, समझदारी बहुत है इनके अंदर। कभी-कभी सोचते हैं कि आपसे कहें, आपको थोड़ा सा हिंट दें कि आपसे प्यार करते हैं, लेकिन क्योंकि कहते हैं पैसे ना अच्छे-अच्छे रिश्तों को ख़राब कर देता है। देखिए, हमें पता है कि आपके लिए पैसे बहुत मायने नहीं रखते, आपके लिए पैसे बहुत अहमियत नहीं रखते हैं। आप भी ट्रू लव को, सच्चे प्यार को अहमियत देते हैं। पैसों की ज़रूरत सिर्फ इतनी होती है कि हमारी आवश्यकताएं पूरी होती रहें, जो हमारी डेली की ज़िंदगी की जो चीज़ें हैं वो हमें मिलती रहे, और कभी-कभी हमारी इच्छाएं पूरी होती रहें। नहीं, आपको लगता है कि बस उतना हो जिसमें मेरी फैमिली, मैं, मेरा पूरा परिवार, हम सब खुश रहें। चीज़ों से इनकी जो फीलिंग्स हैं, हम आपको एक सॉन्ग सुनाते हैं, आई होप कि आपको अच्छा लगे। चलिए आंखें बंद करिए, ये जैसा सोचते हैं आपको लेकर, ठीक है।
तू आता है सीने में जब जब साँसें भरती हूँ, तेरे दिल की गलियों से मैं हर रोज़ गुजरती हूँ। हवा के जैसे चलता है तू, मैं रेत जैसे उड़ती हूँ। कौन तुझे यूँ प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ। मेरी नज़र का सफ़र तुझ पे ही आके रुके, कहने को बाकी है क्या, कहना था जो कह चुके। मेरी निगाहें हैं तेरी निगाहों पे, तुझे खबर क्या ओ बेखबर। मैं तुझसे ही छुप छुप कर तेरी आँखें पढ़ती हूँ। कौन तुझे यूँ प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ। कौन तुझे यूँ प्यार करेगा जैसे मैं करता हूँ। कौन तुझे यूँ प्यार करेगा जैसे मैं करता हूँ। समझ रहे हैं, जैसे मैं करती हूँ। तो इनको बस यही लगता है कि कोई आपको इतना प्यार कभी कर ही नहीं सकता जिस लेवल पर मैं करती हूँ या फिर जिस लेवल पर मैं करता हूँ। एक अनकंडीशनल प्यार, एक बेशर्त मोहब्बत, जिसमें कोई शर्त नहीं है, कोई बाउंड्रीज़ नहीं है, कोई कंडीशन नहीं है, कोई लिमिट नहीं है, कोई सीमा नहीं है, कोई बंधन नहीं है।
बिल्कुल मुक्त प्रेम, स्वतंत्र प्रेम, जिस तरह से ये आपको करते हैं। हम्म? कुछ लोग यहाँ पर मैरिड भी हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि आपके पास ऑप्शंस हैं, आप शायद इनसे बेहतर डिज़र्व करते हैं। इनको लगता है कि आपकी लाइफ में इनसे बेहतरीन बेहतरीन लोग हैं, आप इनकी तरफ क्यों देखोगे, आप इनसे प्यार क्यों करोगे, आप इनके बारे में क्यों सोचोगे। हम्म? इनको ऐसा लगता है कि आपकी लाइफ में ऑलरेडी कोई और है। आपकी लाइफ में हो सकता है कि आपके हस्बैंड वाइफ हो या फिर आपका कोई एक्स पार्टनर हो, कोई भी, तो इनको लगता है कि आपके पास ऑलरेडी बहुत सारे ऑप्शंस हैं। लेकिन ये जो आपको चाहते हैं ये अपने प्रेम पर गर्व करते हैं, क्योंकि ये आपसे कोई ऐसा प्यार नहीं करते कि कोई डिमांड हो, कोई कुछ पाने की चाह हो कि आपसे कुछ मिले, आप कुछ दो। नहीं, आप प्यार करो तो अच्छा और ना करो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये आपसे प्यार करते रहेंगे। हाँ, ये पता है, ये आपको मैनिफेस्ट ज़रूर करते हैं, क्योंकि पता है ये आपके साथ ना एक आपसे बात करके, आपको देखकर इन्हें इतना सुकून मिलता है। इन्हें लगता है कि जैसा इंसान मुझे मेरे हमसफ़र के रूप में चाहिए था, ये है तो वैसा ही, लेकिन शायद मुझे लेट मिला है, शायद मुझे देर से मिला है। समझ रहे हैं? तो ये आपके साथ ना एक कंप्लीशन फील करते हैं। इनको लगता है कि आप परफेक्ट हैं इनके लिए। और पता है, ईश्वर का आभार व्यक्त करते थकते नहीं हैं, बहुत अप्रिशिएट करते हैं, बहुत ज़्यादा, कि thank God आपने इतना अच्छा दोस्त मुझे दिया है। लेकिन प्यार तो करते हैं आपसे, प्यार तो करते हैं। ये पता है, ये आपको भी बहुत स्पिरिचुअल, बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल पर्सन समझते हैं, बहुत ही ज़्यादा। इनको लगता है कि आपके अंदर साहस की कोई कमी नहीं है, बस इन्हें ये लगता है कि ना कि शायद आप थोड़ा सा स्ट्रिक्ट हैं। लोगों के नेबर भी लग रहे हैं हमें, कुछ लोगों के नेबर भी लग रहे हैं। हो सकता है कि आपको सीक्रेट, सीक्रेटली प्यार करते हो, आपके सीक्रेट एडमायरर हो ये। ये बहुत सारे लोगों के लिए हम बता देते हैं स्टडी कर रहे हैं, और कुछ लोगों के लिए बता देते हैं कि ये जॉब की तैयारी कर रहे हैं, कोई एग्ज़ाम एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जॉब पाने के लिए। आर्थिक स्थिति बहुत बेहतरीन नहीं है, लेकिन खुश रहते हैं, मस्त रहते हैं। इनके साथ ज़िंदगी में सुकून तो बहुत होगा। हाँ, सुकून तो बहुत होगा, क्योंकि बहुत पैसे पा लेने वाले लोग भी उनकी ज़िंदगी से भी हाय हाय ख़त्म नहीं होती है। पर हमें ऐसा लगता है कि जिस दिन इनकी आर्थिक स्थिति बेहतरीन हो जाएगी, अच्छी हो जाएगी, एक बार तो ये आपसे अपने दिल की बात कहेंगे। एक बार। अभी ये अपने आप को आपके लायक समझते नहीं हैं, क्योंकि इनको लगता है कि अभी मैं इतना बेहतर नहीं हूँ, इतनी बेहतर नहीं हूँ, शायद कोई मेरे प्यार को लालच वालच का नाम ना दे दे, इस वजह से।
इनका मन होता है कि आ, आपके बारे में ज़्यादा ना सोचें, क्योंकि दिन प्रतिदिन आपसे प्यार होता जा रहा है, इन्हें होता जा रहा है। और फिर इनको लगता है कि अगर आपकी शादी किसी और से हो गई या फिर आप कभी भी इनसे दूर हो गए किसी भी रीज़न की वजह से, रीज़न बहुत सारे होते हैं लाइफ में, कभी भी अगर आप इनसे दूर हो गए तो कैसे रह पाएंगे, कैसे जिएंगे ये, कैसे कैसे? पता है ये आपके साथ कोई अभी का, आज का, दो चार महीनों का ऐसा कनेक्शन फील नहीं करते। ये आपके लिए एक ऐसा कनेक्शन फील करते हैं जैसे कि कई जन्मों का, हम्म, कई जन्मों का कनेक्शन फील करते हैं आपके लिए। आज का अभी का कुछ नहीं लगता है इनको। इनको लगता है कि ये, क्योंकि पता है कैसे इंसान है ये, हर किसी पर मर मिटने वाले इंसान नहीं, हर किसी के पीछे भागने वाले इंसान नहीं है ये। इनके लिए सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत बहुत प्यारी है। ये वाकई आपके साथ कुछ एक अलग सा कनेक्शन फील करते हैं, एक अलग सा, लेकिन आ, जताना नहीं चाहते, बताना नहीं चाहते, दिखाना नहीं चाहते। इतना कहेंगे कि एक्स वाली वाइब इधर नहीं है थोड़ी सी, हम क्या बताएं। अगर चीज़ें आपसे मैच हुई हो तो आप मान लीजिए कि हो सकता है आपके एक्स हों जो सुधर गए हों, अगर चीज़ें उनसे मैच करती हैं, वरना ये बहुत रेस्पेक्ट करने वाले इंसान हैं। और अगर आपका कोई एक्स है जो अपने मतलब के लिए आपकी लाइफ में आता है फिर चला जाता, ऑन ऑफ की सिचुएशन रखता है, तो ये ऐसा इंसान नहीं है। तो I hope कि आप समझ गए होंगे, और अगर आप समझ गए हैं तो हमें कमेंट करके बताना बिल्कुल भी ना भूलें, हमें बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। श्री कृष्णा, अपना ख्याल रखिए और अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना है, क्योंकि आपको पता है कि लोगों का काम तो कहना ही होता है, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे, और आपको ज़्यादा लोगों की नहीं, सिर्फ और सिर्फ अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो कि भाई इस चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए, तो चलिए देर मत करिए, जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए। जय श्री कृष्णा। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम।